सर रिसेंटली आपने Delhi Bytes के यूट्यूब चैनल पे एक वीडियो डाला है कि ITEP क्या है, ठीक है। ITEP महज एक इंटीग्रेटेड प्रोग्राम नहीं है, इंटीग्रेटेड टीचर एजुकेशन प्रोग्राम, या फिर अगर हम ITEP को समझे तो ये सिर्फ BSc BEd, BCom BEd या बीए BEd नहीं है, इसके अंदर और भी चार सब स्टेजेस आ रहे हैं। जैसे कि अगर मैं बीएससी BEd फाउंडेशन की बात करूं, बीएससी BEd प्रिपरेटरी की बात करूं, या बीएससी BEd मिडिल की बात करूं, या बीएससी BEd सेकेंडरी की बात करूं, तो सर यहाँ पे जब कोई भी क्लास ट्वेल्थ का स्टूडेंट एडमिशन लेने आए तो वो किस हिसाब से ले, ले एडमिशन की उसके चार साल बाद का जो जॉब लेने का नजरिया है या जॉब में उसे किसी भी तरीके की टीचिंग एजुकेशन प्रोग्राम में जॉब लेनी है तो वो कौन से प्रोग्राम को बेस्ट समझ के वो अपने जॉब वाले प्रोस्पेक्ट को क्लियर करे।
देखिए इस पे एक बात मैं आपको समझाऊं कि देखो सबसे पहले शॉर्ट में कि ITEP क्या है, तो ITEP integrated teacher education programme है।
यस।
ये बेसिकली एक एग्जाम कंडक्ट होगा ITEP का। क्लास ट्वेल्थ उसमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बताया गया कि क्लास ट्वेल्थ अगर आपने 50% मार्क्स से पास कर रखा है तो आप एलिजिबल हैं।
हम्म। हम्म।
तो बहुत सारे ऐसे बच्चों का कंफ्यूजन है कि सर हम ग्रेजुएशन कर रखे हैं तो भी क्या हम ITEP वाले में रजिस्टर कर सकते हैं? यस, आप कर सकते हो, लेकिन कोई मतलब नहीं है कि आप जाके ITEP में चार साल का कोर्स परस्यू करिए।
यस।
आप नॉर्मल दो साल वाला ही BEd परस्यू करिए। उस BEd की डिग्री की वैल्यू अपने जगह पर है और ये जो डिग्री की वैल्यू है ये अपने जगह पर है। हाँ, बस ये कि धीरे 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 वो वाला डिग्री का प्रोसीजर बंद हो जाएगा और आने वाले समय में ITEP वाला ही फॉलो होते हुए देखने के लिए मिलेगा।
हम्म।
तो जो लोग नॉर्मल ग्रेजुएशन किए हैं वो लोग अपना दो साल वाला BEd का फॉलो करें, और जो बच्चा क्लास ट्वेल्थ के बाद BEd करने को सोच रहा है तो उन लोगों को BA BEd, BSc BEd, BCom BEd का जो इंटीग्रेटेड टीचर एजुकेशन प्रोग्राम हो रहा है ITEP के थ्रू जो एडमिशन हो रहा है उसको फॉलो अप करना चाहिए।
हम्म। हम्म।
तो वो हमें NCET के थ्रू देखने के लिए मिल रहा है, नेशनल कॉमन एंट्रेंस टेस्ट। तो national common entrance test basically क्या है, ITEP four year integrated BEd programme का है, जिसको शॉर्ट में समझे तो बस है क्या कि एक बच्चा ट्वेल्थ के बाद जो है पहले तीन साल का बीए, बीकॉम, बीएससी करता था, प्लस दो साल का BEd करता था।
हम्म। हम्म।
तो अब क्या होगा कि नहीं, ट्वेल्थ के बाद ही क्लियर है कि आप इंटीग्रेटेड वाला कोर्स ज्वाइन कर रहे हो, तो चार साल के ही अंदर आपको जो है BA BEd, BSc BEd, BCom BEd, depending on the your stream आप उस डिग्री को ले सकते हो।
हम्म।
लेकिन एक क्वेश्चन जो आपने शुरुआत में पूछा बहुत इंपॉर्टेंट है कि सर जैसे कोई बच्चा एडमिशन लेने जा रहा है तो बीए BEd महज बीए BEd नहीं है, बीएससी BEd महज बीएससी BEd नहीं है, बीकॉम BEd महज बीकॉम BEd नहीं है, वो फर्दर डिवाइडेड है फाउंडेशनल स्टेज में, प्रिपरेटरी स्टेज में, मिडिल स्टेज में, सेकेंडरी स्टेज में।
यस। हम्म। यस। हम्म।
तो ये डिवीजन क्या है? देखिए, जब आप न्यू एजुकेशन पॉलिसी देखेंगे ना, तो जो क्लास ट्वेल्थ का स्कूलिंग का सिस्टम है ना, उसको थोड़ा चेंज किया गया है।
हम्म। हम्म।
तो जैसे एक बच्चा प्रीवे में जाता है, एलकेजी में जाता है, यूकेजी में जाता है, क्लास वन में जाता है, क्लास टू में जाता है, तो क्लास टू तक के बच्चों को जो है ना फाउंडेशनल स्टेज में रखा गया है।
यस। हम्म।
तो जो बच्चा बीए BEd, बीएससी BEd या बीकॉम BEd करेगा, तो अगर वो फाउंडेशनल स्टेज वाला करेगा तो वो फाउंडेशनल स्टेज का ही टीचर बनेगा।
यस। हम्म।
पॉइंट ये है।
यस।
कि फिर वो क्लास 2 तक के ही बच्चों को पढ़ा पाएगा, वो फाउंडेशनल स्टेज का ही टीचर बनेगा।
हाँ।
तो लेट्स से उसी में कोई ऐसा है कि जो प्रिपरेटरी स्टेज वाला कर रहा है तो 3 टू 5 तक का टीचर बनेगा।
हुँ, हुँ।
उसी तरह कोई मिडिल स्टेज वाला कर रहा है तो 6 टू 8 तक का टीचर बनेगा। उसी तरह कोई सेकेंडरी स्टेज वाला कर रहा है तो वो क्लास 9 से 12 तक का टीचर बनेगा। तो वो ऐसा नहीं है कि आपने सिर्फ बीए B.Ed कर लिया और टीचर एजुकेशन में, स्कूल एजुकेशन में गए, सभी क्लासेस के लिए आप एलिजिबल हो गए, ऐसा नहीं है।
हुँ, हुँ। यस।
एक व्यक्ति टीचर बनता है तो उसको कई लेवल पर डिवाइड किया गया है कि भाई तुम पोस्ट ग्रेजुएट टीचर होते थे, ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर होते थे, प्राइमरी के टीचर होते थे।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
तो अब इन्होंने ना उसको चेंज कर दिया है, ये कह के कि फाउंडेशनल हो, कि प्रिपरेटरी हो, कि मिडिल हो, कि सेकेंडरी हो। तो जो सा भी आप BA B.Ed, BSc B.Ed, BCom B.Ed कर रहे हो तो उसमें आप ध्यान से चूज करना कि उन चारों लेवल में से कौन सा वाला आप चूज कर रहे हो, उसी लेवल का स्कूल में आप टीचर बनोगे।
सर यहाँ पे ना 2 मेजर सवाल आते हैं बेसिकली। अगर हम क्लास 12th के स्टूडेंट की एक अंडरस्टैंडिंग पे बात करें, सर क्लास 12th का जो स्टूडेंट होता है वो महज़ 17-18 साल का होता है, बेचारा अभी दुनियादारी को समझ ही रहा होता है, कहाँ आप उस बच्चे को, मतलब मेरे हिसाब से तो ये एक एनईपी का चक्रव्यूह ही है कि भाई बीकॉम B.Ed अगर किसी स्टूडेंट को करना है तो उसके भी 4 सब स्टेजेस हैं। सपोज मान लीजिए, लेट्स से मैंने एक हाइपोथेटिकल सिचुएशन दिया, क्लास 12th का जो स्टूडेंट है वो समझ भी लिया, लेकिन अब यहाँ पे सर मेजर सवाल आ जाते हैं, क्या उस स्टूडेंट को ये भी पता है कि अगर वो चूज करता है बीकॉम B.Ed, अ, सेकेंडरी वाला जो कि 9 टू 12 के लिए बनना है उसे अगर टीचर, तो वहाँ पे जो वैकेंसीज आती है केवीएस की, एनवीएस की, वो बहुत ही कम आती है। तो क्या उसे इस बात की भी क्लियरेंस है?
हम्म।
तो इन सारी चीज़ों से वो कैसे टैकल करके अपने लिए एक एकदम परफेक्ट स्टेज चूज करे जो कि सिर्फ उसका वो 4 साल नहीं बल्कि 4 साल बाद जो 40 साल उसे और जॉब करना है उसे भी वो खूबसूरत बनाए।
देखिए, जॉब एंड करियर प्रॉस्पेक्ट के नजरिए से समझें तो जो ITEP का ये टीचर एजुकेशन का मॉड्यूल है ना, मॉड्यूल है ना, इस पे सरकार ऑलरेडी अभी काम कर रही है।
हम्म, हम्म। हम्म।
इस पे क्लैरिटी बहुत ज्यादा नहीं है।
ओके।
अगर आप लिस्ट देखोगे जो जो तमाम कॉलेजेस हैं जो अ, अ, ये 4 ईयर इंटीग्रेटेड वाला कोर्स करवा रहे हैं, तो आप देखोगे ना मेजॉरिटी ऑफ द कॉलेजेस ने सेकेंडरी वाला कोर्स ही चूज कर रखा है।
यस। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। Yes, yes.
ठीक है, तो ये अगर आपको मैं एक रफ डेटा दूं, अगर टोटल लेट से कि, अ, लेट से कि टोटल अगर आपको रफ डेटा दूं कि, अ, हाँ, टोटल मान लीजिए कि अगर 64 अलग-अलग इंस्टीट्यूट्स ऐसे हैं अभी तक जो ये 4 ईयर इंटीग्रेटेड प्रोग्राम करवा रहे हैं टीचर एजुकेशन का, तो उसमें से 49 ऐसे हैं ना जो केवल और केवल सेकेंडरी स्टेज वाला ही करवा रहे हैं, और सिर्फ 6 ऐसे हैं जो मिडिल स्टेज वाला ऑफर कर रहे हैं, 8 ऐसे हैं जो प्रिपरेटरी स्टेज वाला ऑफर कर रहे हैं, और सिर्फ और सिर्फ एक ऐसा इंस्टीट्यूट है जो फाउंडेशनल स्टेज वाला ऑफर कर रहा है।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। यस। हम्म, हम्म।
पता है इसका कारण क्या है?
हम्म, हम्म।
क्योंकि देखिए इंस्टीट्यूट्स को अगर अप्लाई करना है, जैसे मान लीजिए आप ही ने कॉलेज खोला तो आप अपने कॉलेज में अप्लाई करेंगे ना भाई आप किस लेवल का बीए B.Ed वाला कराना चाह रही हैं, तो इंस्टीट्यूट्स इस समय क्या कर रहे हैं, बहुत सेफ साइड ले रहे हैं, क्योंकि सेकेंडरी वाला जो लेवल है ना वो बहुत क्लियर है, 9 10th 11 12th।
क्या? हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी। 12th, yes.
लेकिन पहले क्या होता था, प्राइमरी वाला लेवल क्या होता था, 1 टू 5।
हम्म, हम्म, करेक्ट।
अब इन्होंने क्या किया, 1 टू 5 में 1 और 2 निकाल के फाउंडेशन में डाल दिया है।
येस, वो जैसे केजी-पीजी जो प्ले स्कूल टाइप होता है।
हाँ, तो अब ये क्लियर नहीं है ना कि कितनी वैकेंसी आएगी। आज तक, अभी तक ये ITEP का जो 4 ईयर इंटीग्रेटेड प्रोग्राम वाला है, पूरा सिस्टम ही नया है।
येस। हुँ, हुँ।
तो आने वाले 1 2 3 साल बाद जब ये 4 ईयर वाले बच्चे पास आउट होंगे, तब हमको देखने के लिए मिलेगा कि भाई फाउंडेशनल में, प्रिपरेटरी में, मिडिल में, सेकेंडरी में कौन सा ऐसा है जिसमें सबसे ज्यादा वैकेंसी देखने के लिए मिलती है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
ठीक है, प्रीवियसली तो हमारा ऐसा एक्सपीरियंस रहा है कि सबसे ज्यादा वैकेंसी प्राइमरी में ही देखने के लिए मिलता है, प्राइमरी वाले में।
ओके, हुँ। येस, येस।
लेकिन इस बार से primary is no more primary new education policy में।
हुँ, हुँ, हुँ। <chuckles> येस।
वो आप देखोगे फाउंडेशनल प्रिपरेटरी में डिवाइड हो गया है, तो वैकेंसी किस तरह से आएगी इस बात पे बहुत क्लैरिटी नहीं है।
और प्रिपरेटरी। हुँ, हुँ, हुँ।
लेकिन 9 10th 11th 12th में जैसे वैकेंसी आती तो वही मेथड फॉलो होगा। तो बच्चों के ना करियर प्रोस्पेक्ट से कॉलेजेस जो है भी ना सेफ साइड ले रहे हैं और वो सबसे ज्यादा सेकेंडरी के लिए एनरोल कर रहे हैं।
जी।
तो जो आप जॉब के रिगार्डिंग पूछ रहे हैं कि सर क्या करियर स्कोप होगा, देखो आने वाले समय में तो integrated teacher education programme ITEP जो 4 ईयर का B.Ed का मॉड्यूल है, यही फ्यूचर है, यही आने वाले समय में होगा कि कोई बच्चा BA, BSc, BCom class 12th के बाद ही स्ट्रीम डिसाइड कर ले कि भैया तुमको टीचर बनना है तो क्लास 12th के बाद ही क्लियर रही है।
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
ठीक है, ऐसे नहीं है कि ग्रे-, आजकल जैसे होता है कि ग्रेजुएशन के बाद कुछ नहीं कर पा रहे थे तो चलो B.Ed कर लें, ग्रेजुएशन के बाद कुछ नहीं कर पा रहे थे, बीटेक करके आए थे कुछ नहीं हो रहा, चलो B.Ed कर लें, सरकारी मास्टर बन जाएंगे, फिर ये सब सिस्टम खत्म हो जाएगा। क्लास 12th के बाद ये एकदम कंप्लीट सेपरेट स्ट्रीम की तरह शुरू हो जाएगा, जैसे नीट होता है, जेई होता है, लॉ की तैयारी होती है, तो उसी तरह टीचर एजुकेशन के फील्ड वालों का हो जाएगा।
येस, हुँ।
नेशनल कॉमन एंट्रेंस टेस्ट आप देंगे, अ, अ, और जो है उ-, उसके थ्रू आपका एडमिशन होगा ITEP 4 year B.Ed integrated programme में। अब इस पे अभी तक ये बहुत ज्यादा क्लैरिटी नहीं हो पाई है कि फाउंडेशन का, सेकेंडरी का, मिडिल का, प्रिपरेटरी का, कि इस किस पे सबसे ज्यादा वैकेंसी आएगी। तो अगर आप करियर प्रोस्पेक्ट से पूछेंगे तो it won't be very wise from my end to comment, क्योंकि प्राइमरी में सबसे ज्यादा वैकेंसी आती थी और भविष्य में भी प्राइमरी में ही सबसे ज्यादा वैकेंसी आएगी। लेकिन अगेन वो क्लियर नहीं है ना कि फाउंडेशनल पे देंगे वो कि प्रिपरेटरी में ज्यादा वैकेंसी देंगे, तो बच्चे को क्या चूज करना चाहिए। हाँ, लेकिन एज ऑफ नाउ सेकेंडरी वाला सबसे सेफ ऑप्शन है, क्योंकि 9 10th 11th 12th का जो टीचिंग मेथोडोलॉजी है या मॉड्यूल है वो वैसे ही फॉलो हो रहा है।
सर, यहाँ पे ना 2 मेरे छोटे से सवाल है। अभी आपने कहा कि अभी तक सरकार को भी बहुत ज़्यादा क्लियर नहीं है, तो क्या हम ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं लेट्स से केवीएस, केवीएस की जो लास्ट वैकेंसी हमने देखी थी, वो हमने 23 के एंड में देखी थी। तो अगर अपकमिंग केवीएस की जो वैकेंसी आएगी, तो क्या वो इसी 4 स्टेजेस पे डिवाइडेड होगी, मतलब foundation, preparatory, middle and secondary?
नहीं, नहीं, देखिए आने वाले समय में 1-2 साल में जो वैकेंसी आएगी तो उसमें दोनों बच्चों को एलिजिबल किया जाएगा। जो ग्रेजुएशन के बाद 2 साल का B.Ed किया है या फिर कोई ऐसे है कि अभी से 2 साल पहले से ही ITEP वाला शुरू हो गया है, लास्ट 2 ईयर से एडमिशन हो रहा है अगर आपको पता हो तो।
अच्छा। हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। जी, जी।
लेट्स से कि वो बच्चा 2 साल बाद निकलेगा, 2024 चल रहा है, वो 2026 में पास आउट हुआ, और कोई ऐसा बच्चा है तो इस साल B.Ed में ज्वाइन किया, वो 2026 में पास हुआ, हुआ 2 साल वाला B.Ed में किसी ने एनरोल कर रखा है, तो वो सभी एलिजिबल रहेंगे।
जी। जी। हुँ, हुँ।
ये पूरा का पूरा जो मसला है ना 2030 तक सेटल करना है, 2030 तक सेटल करना है न्यू एजुकेशन पॉलिसी में।
ओके। हुँ, हुँ।
तो इस बात से किसी बच्चे को परेशान नहीं होना कि हम 12th के बाद 4 ईयर वाला प्रोग्राम किए हैं तो हम एलिजिबल रहेंगे कि नहीं रहेंगे, और हम ग्रेजुएशन के बाद 2 साल वाला B.Ed किए हैं तो क्या मेरे करियर में कोई दिक्कत होगा क्या? नहीं, दोनों के करियर में कोई दिक्कत नहीं होगा, दोनों ही एलिजिबल रहेंगे और दोनों दो सेपरेट वे हैं। बस होगा क्या कि 2 साल वाला ही एक समय के बाद बंद हो जाएगा। तो बंद हो जाएगा तो इसका मतलब ही नहीं कि जिन्होंने प्रीवियसली डिग्री ले रखा है उनकी डिग्री नल एंड वॉइड हो जाएगी, नहीं, उस तरह की डिग्री प्रोग्राम में एडमिशन नहीं होगा।
हुँ, हुँ। ओके।
जैसे ऐसे समझ लीजिए मार्केट में कोई कंपनी का कार आता हो, कंपनी कल से अनाउंस कर दे कि हम ये फोर्ड की कार कल से मैन्युफैक्चर नहीं करेंगे, इसका मतलब ही नहीं हुआ कि सड़क पर जितनी फोर्ड की कारें चल रही हैं सब बंद हो जाएंगी, सबका इंजन जाम हो जाएगा।
हुँ, हुँ।
नहीं भाई, जो पुरानी कार मार्केट में थी वो चलेंगी, उनको सर्विस जो प्रोवाइड करते थे कंपनी वो प्रोवाइड करती है, बस नया फोर्ड का कार नहीं आएगा।
हुँ, हुँ।
ठीक है, ठीक है, इस तरह से आप समझिए।
ओके। हुँ, हुँ। अच्छा सर, यहाँ से आप थोड़ा-सा एनलाइटन कीजिए हमारे स्टूडेंट्स को कि क्या प्राइवेट जॉब सेक्टर पे कुछ फ़र्क पड़ेगा?
हम्म।
मतलब टीचिंग जॉब्स में जो प्राइवेट अ, एडटेक्स है, क्या उनके जॉब पे कुछ?
देखिए, रही बात एडटेक और स्कूल टीचिंग में जो बच्चे जाते हैं तो यार फर्क बहुत ज़्यादा नहीं पड़ेगा, क्योंकि प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस को इस बात से बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता, वो तो क्वालिटी ऑफ द टीचर देखते हैं। लेकिन एक बच्चा जो इस तरह के टीचर एजुकेशन में आता है, कहीं ना तो कहीं गवर्नमेंट जॉब को टारगेट रखता है, तो वो क्लैरिटी अभी डेवलप नहीं हुई है।
हुँ, हुँ।
और आपने बीच में कहा कि गवर्नमेंट की तरफ से क्लैरिटी नहीं है, देखिए न्यू एजुकेशन पॉलिसी में ये बात लिखा हुआ है कि four education, four year integrated programme होना चाहिए।
हुँ, हुँ।
अरे तो सरकार अपना करिकुलम बनाती है ये कह के पढ़ाई के दृष्टिकोण से कि 4 ईयर एजुकेशन प्रोग्राम होगा, होलिस्टिक टीचर लर्निंग होगा, बच्चा बहुत सीखेगा, एकदम नेबरहुड स्कूल क्या है, ये लैंग्वेज क्या है, ये समझोगे वो समझोगे। बच्चा किस बात पे लेता है?
जॉब के वो से गवर्नमेंट सरकारी नौकरी से।
हाँ, हाँ, नौकरी किसमें मिलेगा ज़्यादा? आप प्रिपरेटरी के फाउंडेशन पकड़ा दो, वो एश्योर्ड रहेगी गवर्नमेंट जॉब इसमें मिलेगा तो कहेगा हम वही लेंगे।
यस। यस।
ठीक है, वो इस बेसिस पर लेता है, तो सरकार उस नजरिए पे देख के नहीं बना रही है। तो वो जो पॉलिसी पर क्लैरिटी होगा वो कुछ समय बाद आएगा। और मेरा सभी स्टूडेंट्स को स्ट्रॉन्ग रिकमेंडेशन रहेगा कि इस फील्ड में आप एडमिशन ले रहे हैं तो फील्ड बहुत ही, अ, ब्राइटन है, स्कोप बहुत अच्छा है, क्योंकि देखो फर्स्ट मूवर एडवांटेज भी मिलेगा, जो भी नए बच्चे आएंगे जब इस तरह की वैकेंसीज आएगी तो उनको एडवांटेज मिलेगा।
हुँ, हुँ। यस। हुँ, हुँ।
लेकिन हाँ, जब वो एडमिशन ले रहे हैं तो जो बातें मैंने यहाँ डिस्कस किया, इन सारी बातों को समझते हुए ही वो आगे बढ़ें। ऐसा ना हो कि बाद में उनको लगे कि अरे ये फाउंडेशनल क्या था, प्रिपरेटरी क्या था, कल को सेकेंडरी में ज्यादा वैकेंसी आने लगी, कल को फाउंडेशन में आने लगी या मिडिल में ज्यादा आने लगी, तो तुम पैनिक कर रहे हो कि अरे हम तो एलिजिबल नहीं, हम भी इंटीग्रेटेड वाला किए हैं। नहीं, तो ये सब जानते समझते हुए ही आप एडमिशन लीजिए।
Okay, sir. So thank you so much. I believe this will be all for our students and for the session also. और मुझे लगता है इस पर्टिकुलर सेशन के थ्रू स्टूडेंट्स को एक बेसिक जानकारी तो मिल ही गई होगी regarding ITEP. Thank you so much for your valuable words and for your time. Thank you.
Pleasure.